कटक उडीसा में 58 दिन बाद भी श्रमिक आंदूलन जारी है कटक जगतपुर में श्रमिक आंदूलन 58 दिन से जारी है अब तक सरकार ने उचत फैसला नहीं लिया है श्रमिकों ने ठंड बारिश और धूप में बिना खाए पिये इस अंदूलन में सम्मिलित रहे खबर है कि जगतपुर पैपसी कमपणी यानी त्रप्ती ड्राइविंग प्राइविट लिमिटेट कमपणी फाटक के सामने 23 दिसंबर 2019 से लेकर 20 फरवरी 2020 तक समस्या का कोई सम अधान नहीं हुआ है श्रमिक यूनियन के तरफ से जलाद्यक्ष तहसीलदार श्रम अधिकारी को भी बताया गया पर किसी ने कोई भी कारेवाही नहीं कि और श्रमिकों को कहना है कि अगर दो दिन में आंदोलन पर ध्यान नहीं दिया गया तो रास्ते में चक्का जाम करें कटक से रोश्नी खातून के साथ लक्षमी धर बहरा की रिपोर्ट आफा मोट्यान को जाम घातून के साथ बखोर खुए रोश्नी को मुगां पर जातून को घात्ता हुए रोश्नी कि अगर तो रॉक्ता फन्हार बताया थे जिसलाग हो अगर रुका पर लागरि गया श्र देवाच एंशनी हो आपने बशिका दिवस्ता ग्रह करूँ आमा भावु चुछे तो आजरास्ता को नहीं जितुछ। आजरास्ता को नहीं जितुछ। करूँ आमा भावुछ। अजय को सिर्मीप्जन आए अविया दियां पर्ड़ और हम सय दोना विन दोस्टर मोई उन्हां ठाज़ाँ कि पाते तुन्हाताक कॉ्लिक्न legitim ड़ाand आप जाएधिया कारिक hedgeश पूरब करAt्सके सप्की भीम थोस्टर आप हम उन्हां कामाया क्यों जहीं किए परजन था आफ त यू सा थिनी आठा दिनी आठा दिनी आठा अगे उलानाओ वंगाने मुखने के ठीछा। ऐत्या स्वाद गर्भासंग अभंगे नादा हो जा लाख जाए में आटता हो राजापात्य। कि युट्ति दिन परे सठे तिन पूरिवा तुम्दर अधर्षाए रविवागता ना रम्पिर्वाम को सरकार, विवड़ भाव रह बहुटाब को समाधननुकर बड़े दिन पूरिवागता, पुरिवा तुम्दर समय भागता। बड़ी चाली चन्दी एक वहाँ अथनत दुख़ दाया केचा, शम्पन नुहाँ रे नवें रर मसर्कार रो प्रतार कोरुच बड़ी जे आमा सर्कार फाइब टीर में विश्वास कोरुचिवहली यह समधुवाग मदे फाइब टीर आकोचिवहली यहाँ शम्पन नवार मे व्रूद्दरे आई निगात पदेफके में तुरंत एक अंचलरे एक कंपानी व्रूद्दरे जन्नमत जाग्रत करेया पाई गांगार सभाकर करेवे हजार जार लोकुण टाकी कमपानी प्यक्वानी भे पद्धेख्याव नवापपाईं आम एटी उद्याम करुचु एबंग आम आसा करुचु समिक भायमाने ए लड़ेगी आवर आगेईने भे काँगिना ए लड़ेगी जदी हरिवे ताल आव ए जगत्पुर शिर्पांचलर रे इवनान के भापने तरुग ए लड़ेगी जगत्पुर शिर्पांचलर लड़ेगी जगत्पुर शिर्पांचलर सबु स्रमिक्स्त्रेणी समत बुद्धीची भी आगेईने लड़ेगी ज